मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज संत दादू का एक पद लेने जा रहे हैं। संत दादू राजस्थान के संत हैं, कबीर और कमाल साहब की परंपरा में आते हैं और सम्राट अकबर के समकालीन हैं। संत दादू कहते हैं, बटाऊ रे चलना आज की काल। हम सब बटोही हैं और ये संसार एक मुसाफिर खाना है। आज नहीं तो कल हम सबको यहाँ से जाना है। इस बात का अगर हम स्मरण रखें तो फिर हमारा जीवन एक सरल यात्रा हो जाती है। फिर हमें पता होता है कि हमें जाना कहाँ है। रेमन मुसाफिर, सुनो एक शायर कहता है, रेमन मुसाफिर निकलना पड़ेगा, काया का घर खाली करना पड़ेगा। ये जो घर है इसमें हम किराएदार हैं और आज नहीं तो कल इस घर को, इस सराय को हमें खाली करना है। इसी बात की ओर इशारा करते हुए दादू साहब कहते हैं, इस बात का स्मरण रखो, अय बटोही, अय बटाऊ, बटाऊ रे चलना आज की काल। इस बात को कबीर साहब बड़े प्यारे अंदाज में कहते हैं, माली आवत देख गए कलियन करें पुकार। माली आ रहा है और कलियां माली को देख करके पुकार रही हैं। फूली फूली चुन लिए काल हमारी बार। जो कलियां फूल बन गई हैं माली उसको चुन लेता है और बाकी कलियां इंतज़ार करती हैं कब उनकी बारी आ जाती है। ऐसे ही माली बनकर यम आता है और हमें चुन करके ले जाता है। बस केवल आगे और पीछे की बात है, मगर जाना तो है, चलना तो है। कहते हैं दादू साहब, समझ न देखे कहा सुख सोवे। इस बात को तुम समझते नहीं और सुख से सोते हो। अगर याद आ जाए तुम्हें कि एक दिन मृत्यु घटित होने वाली है तो कैसे सुख से सो पाओगे तुम। गुजरात के एक संत हुए नरसिंह मेहता जी, गांधी जी के बड़े प्रिय संत थे। उनका एक भजन गांधी जी अक्सर गाया करते थे और अपनी संगत के लोगों को गाने के लिए प्रेरित करते रहते थे। उठ जाग मुसाफिर भोर भई, अब रैन कहाँ जो सोवत है। ऐ मुसाफिर उठो, भोर हो गई, सुबह की बेला है, अब रात नहीं कि अभी भी चादर तान के सोए चले जा रहे हो। जो सोवत है सो खोवत है, जो जागत है सो पावत है। टुक नींद की अखियां खोल जरा, ओ गाफिल रब से ध्यान लगा। आंखें खोलो जरा, रब का ध्यान लगाओ।
टुक नींद की अखियां खोल जरा, ओ गाफिल रब से ध्यान लगा, यह प्रीत करन की रीत नहीं, रब जागत है तू सोवत है। तेरा प्रियतम जाग रहा है और तुम सो रहे हो, यह तो प्रीत की कोई रीत न हुई। ठीक उसी अंदाज में दादू साहब कहते हैं, समझन न देखे कहा सुख सोवे। इस बात को समझते नहीं, इसीलिए अभी भी सुख की नींद सो रहे हो। जिसके लिए कबीर साहब एक दूसरी जगह कहते हैं, रात गवाई सोए के दिवस गवायो खाए, हीरा जन्म अमोल था कौड़ी बदले जाए। ऐसे ही ऐसे उम्र बीती चली जा रही है, ऐसे ही ऐसी जिंदगी की एक कीमती घड़ियां चुकती चली जा रही हैं, ऐसे ही ऐसे जीवन का तेल जलता चला जा रहा है और हम गाफिल होकर, बेखबर होकर मौत के प्रति और ऐसे ही समय गंवाए चले जाते हैं। इसलिए दादू साहब कहते हैं, रे मन राम संभाल, जीने का क्या सलीका है, राम को जानो, राम से जुड़ो, उस शाश्वत से जुड़ जाओ, ताकि मृत्यु की बेला में तुम समझ सको कि देह तो गिर रही है, लेकिन तुम्हारे भीतर एक शाश्वत तत्व है, वह नहीं मर रहा, वह तो सदा था, वह तो सदा है और वो सदा रहेगा। कबीर साहब इस बात को किसी और अंदाज में कहते हैं, काल हमारे संग रहे कस जीवन की आस। वो काल, वो यम, वो मृत्यु सदा हमारे साथ साथ चलती है, फिर भी हम जीवन की आशा में जिए चले जाते हैं। दिन दस नाम संभाल ले जब लगे पिंजर सांस। इसलिए जब तक ये सांस चल रही है इस पिंजड़े के अंदर, तब तक संभल जाओ। इस सांस के चलते चलते उस परम जीवन को जान लो जिसके जान लेने के बाद मृत्यु नहीं होती है। कहते हैं दादू साहब, जैसे तरवर बिरख बसेरा पंखी बैठे आई। बस जीवन कैसा है, जैसे कोई पंछी आता है, किसी वृक्ष पर आता है, थोड़ी देर कलरव करता है और फिर विदा हो जाता है। ऐसे ही ये जीवन का पंछी आया है, इस पिंजर पर, इस वृक्ष पर बैठा है और आज नहीं तो कल फिर ये पंछी उड़ जाने वाला है। फिर क्या करोगे? कबीर साहब इस बात को एक अलग अंदाज में कहते हैं, रेमन तेरो कोई नहीं, खींच ले जिन भार, बिरख बसेरो पंख को तैसो यह संसार। कोई दूसरा नहीं है जो तुम्हारा भार ले ले। ऐसे ही जैसे पेड़ पर पंछी आता है और चला जाता है, ऐसे ही जीवन पंछी आता है और कुछ दिन के बाद बाद इस वृक्ष से विदा ले लेता है। इसलिए दादू साहब कहते हैं, ऐसे यह सब हाट पसारा आप आप को जाए। पुराने ज़माने में हाट लगता था, जैसे दिन में सोमवार को या मंगलवार को सब लोग दुकानदार भी आते थे और ग्राहक भी आते थे। हाट की बेला समाप्त हो जाती थी, हाट की अवधि समाप्त हो जाती थी, दुकानदार अपने घर चले जाते थे, ग्राहक अपने घर चले जाते थे, हाट सारा उजड़ जाता था, फिर ज़मीन सूनी रह जाती थी। ऐसे ही कहते हैं कि ऐसे ही यह घाट पसारा आप आप को जाई।
ऐसे ही ये दुनिया है, ये संसार है, हम सब आए हैं और एक दिन ये हाट उजड़ जाने वाला है, सब अपने अपने घर को लौट जाने वाले हैं। क्या पता कि कब हो खेल खत्म। सुनो इसको एक नए अंदाज में सुनो। क्या पता कि कब हो खेल खत्म, क्या पता कि सांस उखड़ जाए, क्या पता कि कब प्याली फूटे और सारा जाम बिखर जाए। इसलिए राम रस पीता जा, अपनी मस्ती में जीता जा। अथ मस्ती शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। एक दिन ये जाम, एक दिन ये मैखाना, एक दिन ये मधुशाला देखते ही देखते उजड़ जाती है। इसके पहले ये मधुशाला उजड़ जाए, थोड़ा होश को संभालो, थोड़ा राम को संभालो। कहते हैं दादू साहब, कोई नहीं तेरा सजन संघाती। ये जो तुम सोचते हो कि तुम्हारे इष्ट, तुम्हारे मित्र, तुम्हारे संबंधी, तुम्हारा परिवार ये तुम्हारे साथ रहेगा, कोई सदा साथ रहने वाला नहीं है। या तो वे विदा हो जाएंगे या तुम विदा हो जाओगे। इसको अर्जुन देव जी ने, गुरु अर्जुन देव जी ने बड़े प्यारे अंदाज में कहा है, तेरे काज न गृह राजमाल। मृत्यु के बेला में ये तुम्हारा घर, ये तुम्हारा मकान, ये तुम्हारा राज, ये तुम्हारा साधन, ये कुछ काम आने वाला नहीं है। तेरे काज न बिखय जंजाल, ये जो विषयों की माया है, जो तुमने भोग की सामग्री इकट्ठा कर रखी है, ये कुछ काम आने वाला नहीं है। इसट मीत जान सब छले, ये सब छलावा है जिसको तुम इष्ट कहते हो, मित्र कहते हो, संबंधी कहते हो। हर हर नाम संग तेरे चले। मृत्यु की बेला में एक राम का नाम की पूंजी तुम्हारे साथ रह जाती है, वही तुम्हारा रहबर रह जाता है, बाकी कोई भी तुम्हारे साथ। ये शव यात्रा में दिखाने को लोग चलते हैं, शव यात्रा जो असली होती है, शव के बाद, शव यात्रा के बाद असली जो आत्म यात्रा होती है मृत्यु के बाद, उसमें तो बस केवल राम ही तुम्हारे साथ चलता है। कहते हैं कि कोई नहीं तेरा सजन संघाती। दादू साहब कहते हैं कि कोई नहीं है जिसके लिए जिन खोए मनमूल, अय मन जिसके लिए तू उद्गम को भूल बैठा, जिसके लिए तू राम को भुला बैठा, याद रखना कोई भी इतना मूल्यवान नहीं है जिसके लिए तुम अपने उद्गम को भुला बैठते हो। दादू साहब जहाँ के रहने वाले थे, राजस्थान के, तो वहाँ एक नदी बहती थी, बड़ी विराट नदी बहती थी। उस नदी का नाम सरस्वती था। और भारत की संस्कृति, भारत की कहानी, भारत का इतिहास, भारत की सभ्यता सरस्वती नदी का की सभ्यता है। और ये सरस्वती नदी आज की गंगा से भी बड़ी थी, आज की सिंधु नदी से भी बड़ी थी। और इसके दो जो मुख्य जो फीडर नदियां थी, एक चित्रांग थी और एक सरहिंद थी। लेकिन काल चक्र कुछ ऐसा घुमा कि सरहिंद को सतलज नदी अपने साथ बहा करके ले गई और फिर जो चित्रांग नदी थी उसको यमुना अपने साथ ले आई। और ये जो दो फीडर नदियां थीं, चित्रांग और सरहिंद, ये दोनों कट गई सरस्वती से और सरस्वती नदी इस तरह उद्गम से कट गई। और पूरा राजस्थान जो आज तुम रेगिस्तान देखते हो, इसका कुल कारण था कि सरस्वती नदी अपने उद्गम से कट गई। अभी भी आज तुम जाओ बीकानेर के आसपास जाओ बड़े बड़े टीले और अट्टालिकाएं दिखाई पड़ेंगी। एक दो किलोमीटर से भी ज़्यादा सरस्वती नदी का पाट है, लेकिन सरस्वती नदी बिल्कुल सूख गई है। क्यों सूख गई सरस्वती नदी? क्योंकि अपने उद्गम से कट गई। ठीक ऐसे ही अगर हमारा जीवन अपने स्रोत से कट जाता है, अगर हमारा जीवन राम से कट जाता है, ऐसे ही हमारा जीवन रेगिस्तान हो जाता है। इसलिए दादू साहब कहते हैं, यह संसार देख जन भूले सभी सेवल फूल। बड़ी प्यारी उपमा है कि सेमल का पेड़ होता है, लाल लाल फूल खिलते हैं और तोता इंतज़ार करता है, जब फूल इतना प्यारा है तो इसमें फल कितना सुंदर लगेगा। और जब फल उसका तैयार होता है, जब तोता उसमें चोंच मारता है तो उसमें फल की जगह रुई निकलती है और उसका चोंच उसमें फंस जाता है। ठीक कहते हैं दादू साहब, ऐसे ही ये संसार है, जितना तुमको लुभावना लगता है, वास्तव में जब इसको चखना शुरू कर दोगे तो हाथ में व्यथा ही लगती है, दुख ही लगता है। कहते हैं दादू साहब, तन नहीं तेरा, धन नहीं तेरा, और कहाँ रहो यही लागी। यह तन रहने वाला नहीं है, यह धन रहने वाला नहीं है, कैसे तुम मोह में पड़े हुए जिंदगी को जीते हो। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, एक दिन ऐसा होएगा, को काहू की नाही, घर की नारी को कहे तन की नारी जाही। एक दिन ऐसा हो जाएगा, ये शरीर मर जाएगा और फिर तुम्हारी अपनी पत्नी तुमको कहेगी कि इसको जल्दी से श्मशान ले जाओ। तुम्हारे भीतर की आत्मा ही नहीं रहेगी तो बाहर की नारी या बाहर का कोई भी संबंधी तुम्हारा कैसे रह पाएगा। दादू साहब कहते हैं, दादू हर बिन क्यों सुख सोए, काहे न देखे जागे। कैसे तुम सो रहे हो, हरि को भुलाकर कैसे तुम उम्र गंवा रहे हो। जागो, गुरु से नाता जोड़ो, गुरु से गोविंद को जानो और उस गोविंद के सुमिरन में जियो। उमर खय्याम कहता है, जाग प्यारे मौज मस्ती है मनाती जिंदगी, इस फना के बाग को कुछ पल सजाती जिंदगी। मुक्त हो जा मृत्यु से तू राम रस का पान कर, क्या पता किस वक्त कब खो जाए प्यारी जिंदगी। इस जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है, इसलिए जिंदगी रहते रहते जरा जागो, उस राम रस को जान लो जिसको पीने के बाद मृत्यु तुम्हारे पास आती नहीं, क्योंकि तुम एक शाश्वत जीवन से परिचित हो जाते हो। उमर खय्याम इस बात को एक और अंदाज से कहता है, इस फना के रास्ते में जिंदगी है एक पड़ाव, मूर्ख ही महसूस करते व्यर्थ में इससे लगाओ। कूच करने को खड़े उसके हुक्म की देर है, कौन पूछेगा यहाँ उड़ती हुई मिट्टी का भाव। बस उड़ती हुई कुछ राख रह जाती है और ऐसे ही ऐसे जिंदगी विदा हो जाती है। इसके पहले कि जिंदगी का पंछी उड़ जाए, इसके पहले कि एक मुट्ठी केवल राख बच जाए, इसके पहले कि बिरख पर बैठा यह पंछी कहीं और चल दे, जागो, गुरु से जुड़ो, गुरु से गोविंद को जानो और उस गोविंद से अपना नाता जोड़ो और तुम भी गोविंद की तरह अपनी शाश्वत अस्मिता को, अपने शाश्वत सत्ता को जान लो। यही सहजयोग है। हरिओम तत्सत।
Knowledge.